Hi, welcome to my channel. इस वीडियो में सॉल्व करेंगे question number 4। Write the cubes of 5 natural numbers which are multiples of 3 and verify the following. The cube of a natural number which is a multiple of 3, okay, the cube of a natural number which is a multiple of 3 is a multiple of 27. तो इस क्वेश्चन को समझने के लिए पहले समझना पड़ेगा कि what is multiple of something. Okay, तो मल्टीपल्स ऑफ 3 क्या होता है पहले समझ लेते हैं इसको। तो समझिएगा, 3 का मल्टीपल कहने का मतलब यह है कि 3 में यदि किसी एक दूसरे फैक्टर से मल्टीप्लाई करके, फैक्टर मतलब कोई दूसरा नेचुरल नंबर से मल्टीप्लाई करके यदि हम कुछ बनाते हैं, जैसे कि 3 में मल्टीप्लाई करते हैं 1 से और आ जाता है 3, तो हम कहेंगे कि this 3 is a multiple of a multiple of what 3। फिर हम क्या करेंगे, 3 से मल्टीप्लाई करते हैं यदि 2 में और आ जाता है 6, तो हम कहेंगे 6 is a multiple of what 3। अब यदि 3 में हम 3 से मल्टीप्लाई करके ला देते हैं 9, तो हम कहेंगे कि 9 is also a multiple of 3। और यदि 3 से मल्टीप्लाई करते हैं 4 में, 3 4 या 12 आ जाता है, हम कहेंगे 12 is also a multiple of 3। कहने का मतलब कि जिस नंबर का मल्टीपल निकालना रहेगा उस नंबर में हम नेचुरल नंबर से मल्टीप्लाई करते जाएंगे तो हमारे मल्टीपल्स मिलते जाएंगे। तो ये 3 6 9 12 आर मल्टीपल्स ऑफ 3। और क्या हो जाएगा मल्टीपल्स, तो 3 इंटू 5 करेंगे, 3 5 या 15 मिल जाएगा। 15 is also a multiple of what 3। Likewise you can find infinite number of multiples of 3। समझ गए कि मल्टीपल क्या होता है। नाउ क्वेश्चन क्या कर रहा है, write the cubes of 5 natural numbers. हमें 5 नेचुरल नंबर्स ऐसे ढूंढने हैं और उनका Cube निकालना है जो मल्टीपल हैं 3 के। तो पहले वो 5 नेचुरल नंबर्स हम ढूंढेंगे जो मल्टीपल हैं 3 के। तो अभी जो हमने लिखा था वो सारे के सारे क्या थे, मल्टीपल्स थे 3 के। तो चलिए यहाँ पर लिख लेते हैं पहले सॉल्यूशन। ठीक है, जैसे यहाँ पे कह रहा है ना, जैसे क्वेश्चन शुरुआत किया है वैसे वैसे सॉल्व करते जाएंगे, आगे समझ में आ जाएगा। ये जो ये जो सेंटेंस लिखा है ना, ये जो लिखा है इन्वर्टेड कामा के अंदर, ठीक है, ये भी समझ में आ जाएगा कि ये क्या कह रहा है जैसे जैसे हम सॉल्व करेंगे इसको। ठीक है, तो लगे रहिए, समझ समझते रहिए। ओके, आगे बढ़ते हैं। तो पहले हम लिखेंगे कि 5 नेचुरल नंबर्स ऐसे ढूंढेंगे जो 3 के मल्टीपल्स हैं। तो we know that we have 5 multiples of of 3, is equal to what. पहला तो थ्री ही हो जाएगा, three comma six comma nine comma twelve comma fifteen, तो one two three four five. Okay, ये फाइव मल्टीपल्स हमारे आ चुके हैं बिल्कुल थ्री के। अब क्या करना है कि इनका Cube निकालना है। क्या बोला है यहाँ पे, write the cubes of these five natural numbers. ठीक है, तो let us find the cube. So cube of three, जो कि मल्टीपल है थ्री का। ओके, तो मैंने यहाँ पर लिख लिया है सबका Cube. ठीक है, तो थ्री का ट्वेंटी सेवन, सिक्स का Cube हो जाएगा टू हंड्रेड सिक्सटीन, नाइन का Cube है seven hundred twenty nine, twelve का Cube है one thousand seven hundred twenty eight and fifteen का Cube जो है वो आ गया three thousand three hundred seventy five. अब करना क्या है, वेरीफाई द फॉलोइंग। अब ये जो नीचे वाला जो कंडीशन दिया हुआ है इसको देखना है, वेरीफाई करना है। तो हम देखते हैं कि जो नीचे लिखा हुआ है वो करेक्ट है या नहीं है। तो पहले समझ लेते हैं कि ये बोला क्या है। The cube of a natural number, the cube of a natural number which is a multiple of three. यहां तक समझिएगा ये क्या बोला है। एक नेचुरल नंबर का Cube और वो जो नेचुरल नंबर है वो थ्री का मल्टीपल है, मतलब कि इसकी बात कर रहा है, थ्री सिक्स नाइन इन्हीं सब की बात कर रहा है ये। ठीक है, कह रहा है कि cube of a natural number, तो दिस इसका नेचुरल नंबर का मैंने यही नेचुरल नंबर की बात कर रहा है, क्योंकि कह रहा है कि which is a multiple of three, ये सारे सारे क्या हैं, मल्टीपल ऑफ थ्री हैं। तो इन सभी का यदि हम करते हैं Cube, ठीक है, तो जो आएगा रिजल्ट, ये सारा रिजल्ट, ये सारे जो नेचुरल नंबर्स आएंगे वो क्या होगा, is a, वो होगा मल्टीपल ऑफ ट्वेंटी सेवन। मतलब ये सारे के सारे जो हैं ट्वेंटी सेवन के मल्टीपल्स होंगे। इसका मतलब कि हम इसको लिख सकते हैं मल्टीपल ऑफ सेवन के, मतलब ट्वेंटी, ट्वेंटी सेवन के। तो हम ट्वेंटी सेवन को लिख सकते हैं twenty seven multiplied by one, तो बिल्कुल ये करेक्ट है। और इसको भी हम लिख सकते हैं ट्वेंटी सेवन इंटू समथिंग, तो ट्वेंटी सेवन इंटू समथिंग क्या लिखेंगे वो हमें फाइंड करना होगा। तो टू हंड्रेड सिक्सटीन को हमें फैक्टराइज करना होगा, या फिर आप यहाँ से देख सकते हैं कि यहाँ से आप ट्वेंटी सेवन कैसे सेपरेट करेंगे। तो यहीं पर आप देखिए सिक्स में से थ्री निकाल लीजिए, इसमें से थ्री निकाल लीजिए, इसमें से थ्री निकाल लीजिए, तो थ्री मतलब कि इसको लिख सकते हैं आप टू इंटू थ्री इंटू इस वाले सिक्स को लिख सकते हैं टू इंटू थ्री और इस वाले सिक्स को लिख सकते हैं टू इंटू थ्री। अब यहाँ से देखिए थ्री आपका ये वन टू और थ्री, इन तीनों को मल्टीप्लाई कर लीजिए, ट्वेंटी सेवन आ जाएगा।
मल्टीप्लाइड बाई, और जो बचा है टू टू जा फोर टू जा एट, वो यहाँ लिख लीजिए। तो हम देख पा रहे हैं कि 216 जो है मल्टीपल है 27 का। हमने क्या पढ़ा था मल्टीपल का मतलब? मल्टीपल का मतलब यह है कि उस नंबर में कोई दूसरा नंबर से मल्टीप्लाई किया गया रहेगा। तो 216 is a multiple of, 216 is a multiple of what? 27, क्योंकि 27 से 8 में मल्टीप्लाई किया गया है। सिमिलरली यहाँ भी 27 is a multiple of, 27 is a multiple of 27, क्योंकि 27 में 1 से मल्टीप्लाई किया गया है। Similarly we will find here, तो यहाँ पर क्या आएगा, देखिए यदि हम 9 को ब्रेक कर दें और लिख दें 3 इंटू थ्री मल्टीप्लाइड बाई इस 9 को ब्रेक कर दें और लिख दें 3 इंटू थ्री, और इस 9 को भी ब्रेक कर दें और लिखें कि 3 इंटू थ्री, और हम केवल 3 का ग्रुप बना लें, केवल 27 लाना है हमें, अलग करना है बस। देखिए थ्री थ्री जा नाइन, थ्री जा ट्वेंटी सेवन, केवल 3 को अलग कर लीजिए और 3 को छोड़ दीजिए, 3 को उनको अलग मल्टीप्लाई करिएगा, यहाँ पे हो जाएगा 27 मल्टीप्लाइड बाई, ये भी मल्टीप्लाई करेंगे तो मिलेगा 27। इसका मतलब कि 729 is a multiple of 27, और ये तब आएगा 27 मल्टीपल, 27 का मल्टीपल इसलिए आ रहा है क्योंकि 27 से मल्टीप्लाई किया गया है। 27 is another number. Okay, now यहाँ भी करेंगे वही काम, लेकिन यहाँ पर हम सेपरेट कर लेंगे 3 के फॉर्म में, 3 इंटू फोर मल्टीप्लाइड बाई इस 12 को लिखेंगे तो मिलेगा 3 इंटू फोर मल्टीप्लाइड बाई यहाँ 12 को लिखेंगे 3 इंटू फोर। अब यहाँ देखिए ये 1 2 एंड 3, इन तीनों मल्टीप्लाई करिए, थ्री थ्री नाइन थ्री ट्वेंटी सेवन, ये हो गया twenty seven multiplied by four four जा सिक्सटीन, सिक्सटीन फोर जा सिक्सटी फोर, तो यहाँ पर हो जाएगा सिक्सटी फोर। इट मीन्स हम कह सकते हैं कि one thousand seven hundred twenty eight is a multiple of twenty seven, क्योंकि ट्वेंटी सेवन मल्टीप्लाई किया गया है सिक्सटी फोर। अब यहाँ पर देखिए 15 Cube करने पर यहाँ भी मिलेगा थ्री ट्वेंटी सेवन, मतलब यहाँ पर आ जाएगा। देखिए ये 15 को लिख सकते हैं थ्री इंटू फाइव, फिफ्टीन को लिख सकते हैं थ्री इंटू फाइव इंटू, यहाँ भी लिख सकते हैं थ्री इंटू फाइव। अब ये जो 3 है इसको मल्टीप्लाई कर लीजिए एक साथ तो मिलेगा हमें ट्वेंटी सेवन मल्टीप्लाइड बाई जो बचा है उसको एक साथ मल्टीप्लाई कर लीजिए, फाइव से twenty one, sorry five twenty five, twenty five five जा वन हंड्रेड ट्वेंटी फाइव। तो फाइनली हमें यहाँ पर क्या दिख रहा है कि three thousand three hundred seventy five is also a multiple of twenty seven, क्योंकि ट्वेंटी सेवन में कुछ किसी नंबर से मल्टीप्लाई करके ये लाया गया है। तो यहाँ से जो स्टेटमेंट बोल रहा है उसको हम वेरीफाई कर चुके हैं। सो द स्टेटमेंट is verified, तो हमने यहाँ पे वेरीफाइड कर लिया है बिल्कुल। तो बिल्कुल आप यहाँ समझ चुके होंगे कि कैसे मतलब वेरीफाई करना है और वेरिफिकेशन का मतलब क्या होता है। हम वेरिफिकेशन का मतलब ये होता है कि एग्जैक्टली हम दिखा दें कि ये सच बात है, जो यहाँ बोला गया है that is correct. Thank you so much for watching, bye.